हाई गाईज नमस्ती आप सब इका मेरी चैनल पॉल्ड फ्लावर सेवन सिक्टी टेट पर स्वागत ही गाईज अब सब कैसी हो आई हो आप सब ठीक होंगे गाईज तो आज क्यों में रिडिंग है काईज की आपकी लव लाइफ में आगी क्या होने वाला है इसके लिए मैंने पाइल थे जिसके से नहीं चूज कहें डिवाइन उनिवर्स बताई कि उनकी लव लाइफ में आगी क्या होने वाला है इस डिवाइन पेज अपकोब six of swords okay the hermit nine of cup nine of cups okay the high priestess or the hell friend bottom of the deck हमारे पास से गाइज two of pentacles चलिए यहां से लिखते ही उनिवर्स डिवाइन door to spirit angel of balance second chakra archangel ariel sacral chakra guys goddess of the moon or man holding a heart bottom of the deck हमारे पास से गाइज पीसंस तो यहां हमारे पास साइन है हैं guys water sign okay cancer spices copy air sign Gemini Libra Aquarius और यहां और साइन भी है हमारे फाइर साइन में गाइज और जिनके साइन नहीं आए हो उनको मैं बता दू गाइज कि हमारे बर्ट शार्ट में सभी साइन मोजुद होते हैं ओके तो आपकी लोव लाइफ में आगे क्या होने वाला है इसके लिए मैं आपको कहना चाहती हूं गाइस की आपके साधी होने वाली कॉंग्रिश लेशन्स ओके यह पाइल थी जिस किसी की भी पाइल है उनको मैं बताना चाहती हूं कि आपका इंतजार रंग लाया है आपने जो बहुत ज़्यादा मेहनत की है जपा जब बहुत कुछ की है काइस ओके और आप ट्रेम या सोलमेट की जन्मी में हो काइस और यह जो आपने बहुत ज़्यादा मेहनत की है अपनी एनर्जी को बैलन्स करने के लिए वह रंग लाई है और अब आपकी डिवाइन टाइमिंग आ चुके है काइस जिस किसी की आपकी लव लायफ में आगए आपकी साधी होने वाली है फाइव मन्द के अंदर पांच मेने के अंदर आपकी साधी उनके साथ होने वाली है और यह सब कुछ अच्छा नखी होगा ओके तो आप अभी हाल फिलाल जो भी third party हो जो भी अभी situation आपकी हो आप दोनों एक दूसरे के साथ बात नहीं भी कर रहे हो उन्होंने आपको ब्लोग भी क्यों नहीं कर दिया हो फिर भी मैं आपको कहना चाहती हूँ गाइज कि आप दोनों के साथ ही पांस मेने के अंदर पांस मेने के अंदर वो आपके साथ साथी करने के आप decision लेंगे और पांस मन के बाद तो आपके साथी उनके साथ हो ही जाएगी तो यह reading तो बहुत ही चोटे है क्योंकि अभी जो आपके live में ये है क्योंकि आपके partner आपको लेके decision नहीं ले रहे हो उपको जवाब नहीं देते नहीं के आपको बहुत सारे अपके मन में सवाल है कि आपने बातों को आपके सामने रखते नहीं है कभी-कभी आपको आपके partner mysterious लगते हैं वो अपने सारी बातों को छुपाते हैं आपको लगता है वो अपने दिल की बातों को भी मेरे साथ सेल नहीं कते हैं इस तरह से भी आपको लगता है तो आपके सारे सवालों के जवाब आपको मिलने वाले हैं ये five month के अंदर औ और वो आपके सामने एक बड़ा strong offer साधी का रखने वाले है, प्रपोस करने वाले है आपको साधी के लिए, Will you marry me? इस तरह से, ओके? और आपने यहां साफ साफ दिख रहा है guys, किसी का relationship 9 साल का भी है guys, 9 साल का, 6 साल का किसी का है guys, किसी का 7 साल का है guys, किसी के relationship 2 साल की, 2 साल या 3 साल, मतलब आपने बहुत ज़्यादा वेट किया है उनका, बहुत ज़्यादा, और आपने बहुत सारी situation को जहला भी है, एक वक्त ऐसा भी आया था, जब आप दुनों एक दुसरे से बहुत ज़्यादा अलग हो गए थी, और एक दुसरे के साथ बिल्कुल भी बात नहीं कर रहे थी, तो ये सारी जो एक आपके दिल में एक ख्वाहिस थी कि सब कुछ पहले जैसे ठीक हो जाए तो वो सब कुछ अब ठीक होने वाला है, और जिनोंने नौ साल इंतिजार किया है, उनके लिए हैट्स अब काईस, अब आप मिलने वाले हो, और सब मैंने स्टार्टिंग में ही बताया कि सब कुछ अचानक होगा, सब कुछ इस वज़र से आपको ज़्यादा सोचना नहीं है कि कब कैसे होगा, आप अभी तक पॉजिटिव रहे हो, तो पॉजिटिव ही रहे, आपने अपने पॉजिटिव और नेगेटिव सिच्विशन को किस तरह से लेना है, किस तरह से आगे बढ़ना है, अभी तक जो किया है, उस तरह से ही रहे, और अपने आपके उपर जो विश्वास आपने अ झाल के अब आपके लाइफ में बहुग ज्यादा प्यार आने वाला है। बहुग ज्या-दा यह जो आफका पार्टनर है, जो आपको आपको अपने दिल की सारी बाते नहीं बताता था, आपके साथ सही तरह से बात भी नहीं करता था। आपको लगता था कि ये तो मुझसे बहुत सारी बाते चुपाते थे इस तरह साथ आपके मन में बहुत सारे सवाल उनके लिए है जो अभी तक आपको नहीं मिले है वो सारे सवाल आपको मिल जाएंगे वो सब कुछ आपको मिलकर ही बताना चाहते ही और मिलकर ही अब बताने वाले है आप दुनों अभी तक कितनी भी बार मिल चुके हो लेकिन उन्होंने आपको अपनी जो एक बात खास बात है जो कहनी चाहिए वो नहीं बताई है वो अब कहेंगे आपका मिलना भी बहुत ही कम हो गया, लेस हो गया और मैंने आपको बताया कि एक वक्त ऐसा भी आए कि आप दोनों एक दूसे से महुत दूर हो गए और फिर से धीरे धीरे आप दोनों एक दूसे को लेकर सोचने लगे और फिर भी अभी भी आप दोनों एक दूसे के साथ जितनी पहले बात्चित किया करते थी उतनी नहीं होती है और आपको भी लग रहा है कि हम दुनों का रिलेसंसिप वक्के साथ थोड़ा बदल रहा है चेंज हो रहा है और आप दुनों भी एक दुसर के रिलेसंसिप के लिए मैच्छे और हो रहे हो बहुत ही बढ़िया गाइस ओके तो मैंने आपको बता दिया कि फाइम मन के अंदर वो आपको प्यार का इजहार करेंगी या फिस साधी के लिए मैंने तो आपको साब साब कही दिया कि वो आपको प्रपोस ही करेंगे साधी के लिए ये जिस किसी की भी रेडिंग है और ये रेडिंग आपसे रेजनेट होई हो तो मुझे कॉमन करके ज़रूर बताईए टू और सौर्ड और पेसंस आपने सारी अनर्जी को बैलेंस कर लिया आए अब आपको फिक्र करने की ज़रूरत नहीं है अब आपको जो अभी हाल फिलाल आप रह रहे हो पॉजिटिव वैसे ही रहना है आपने अपने एक मुकाम बना दिया है अपने पेर उपर खड़े भी हो चुके हुआ अब आप गोड़े जब्दमून के एनर्जी में आ चुके हो तो आपके पार्टनर भी इस तरह से अब अपने एनर्जी में आ चुके है और आपने ही अपने पार्टनर की एनर्जी को ब तो जिन लोगों ने बहुत ज़्यादा मेहनत की है और वो Goddess of the Moon और High Priestess की एनरजी में है, उनके लिए मैं कहना चाहती हूँ कि आपकी साधी होने वाली है, ओके, और फाइव मंद के अंदर सब कुछ अचानक से हो जाएगा, और आपके पार्टनर सामने से सभी तरह से अफ़र्ट लगाएंगी, ओके, और वो आपके लिए सब कुछ करेंगे, तो यह है आपके रिडिंग, अगर आपके रिडिंग अच्छे लगी है तो मेरी चैनल को लाइक करें, सेर करें, सब्सक्रेब करें, कॉमन करके ज़र बताए बाइगाई आपके लगाएंगी, और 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